सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganwadi बहनों का poshan tracker app की एक नई वीडियो में। तो जैसा कि अगर आप लोग किसी भी बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कर रहे होंगे तो आधार वेरिफिकेशन करते टाइम आप लोगों को एक समस्या देखने को मिल रही होगी, data does not match with the Aadhaar details. यानी कि अगर आप लोग सही सही डिटेल्स भी डाल लेते हैं, बच्चे के माता या पिता जिसके भी आधार से आप लोग आधार वेरिफिकेशन कर रहे हैं, उसके बाद यहाँ पे आप लोग वेरीफाई कर रहे हैं तो ये मैसेज आप लोगों को देखने को मिल रहा है, data does not match with the Aadhaar details. तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम है उसको कैसे ठीक करना है, इस वीडियो में आपके लिए एक सॉल्यूशन लेकर आया हूँ, जिसमें कि आप लोगों को सिर्फ एक काम करना है, एक ऑप्शन को चेंज करना है। उस ऑप्शन को चेंज करने के बाद आप लोगों को जो ये प्रॉब्लम हो रही है वो प्रॉब्लम यहाँ पे बिल्कुल ठीक होने वाली है। तो आप लोगों से यही छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देख लीजिए। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, और जो भी नई anganwadi बहनें हमारे इस चैनल के साथ जुड़ना चाहती हैं वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ऑल का नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिएगा। और हाँ, जो भी anganwadi बहनें ऑल का नोटिफिकेशन यानी घंटी का आइकन जो है उसको ऑल पे नहीं सेट किए हैं तो ऑल पे सेट कर लीजिए, क्योंकि जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, जैसा कि यहाँ पे हमने बच्चे के माता का आधार नंबर डाला है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ उस बच्चे के माँ का ही डाला है, और यहाँ पे जेंडर यहाँ पे फीमेल सेलेक्ट किया है। देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, जैसे कि यहाँ पे बच्चे के माँ का नाम यहाँ पे show करना चाहिए, बट यहाँ पे उस बच्चे के माँ का नाम यहाँ पे नहीं show कर रहा है या उस बच्चे के पिता का नाम यहाँ पे नहीं show कर रहा है। इसी वजह से आप लोगों को यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन करने में प्रॉब्लम हो रही है। तो चलिए इसको कैसे ठीक करना है, जैसे कि यहाँ पे हम यहाँ से बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ पे जो बच्चों की कैटेगरी है इसमें आप लोगों को देख लेना है किस बच्चे का हमें आधार वेरिफिकेशन करना है। तो आप लोगों को यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट वाले पे क्लिक कर लेना है, और यहाँ पे आप लोगों को एक बार फिर से चेक कर लेना है, जो भी बच्चे के माता या पिता का आधार डिटेल्स डालने हैं उसको आप लोग फिर से चेक कर लीजिएगा। अगर आप लोग आधार वेरिफिकेशन कर रहे हैं तो सही सही यहाँ पे बच्चे के माता का आधार नंबर डालिएगा या पिता का आधार नंबर जो भी डाल रहे हैं यहाँ पे सही सही डाल लीजिएगा। डालने के बाद आपको क्या करना है, सबमिट कर लेना है। और सबमिट कर देने के बाद आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, अगर वेरीफाई नहीं हो पा रहा है इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन को चेंज कर देना है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे मोर लिखा हुआ है, आप लोगों को इसी ऑप्शन वाले पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन जो चेंज करना है वो यहाँ पे है सिलेक्ट लैंग्वेज। तो आप लोगों को सिंपली इसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए अब आप लोगों का जो poshan tracker ऐप है जिस भी लैंग्वेज में आप लोग सेलेक्ट किए होंगे तो यहाँ पे देखिए हमने हिंदी किया है, तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिर्फ हिंदी से आप लोगों को इंग्लिश कर लेना है। क्योंकि अभी आप लोग देख पा रहे होंगे अगर आप लोग हिंदी भी सिलेक्ट किए होंगे तो हिंदी में आप लोगों का कुछ भी यहाँ पे नहीं आ रहा होगा, क्योंकि हिंदी यहाँ से हट चुका है अभी फ़िलहाल के लिए। तो आप लोगों को क्या करना है, इंग्लिश वाले पर सेट कर लेना है। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म वाले पे क्लिक कर देना है। नीचे आपको यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब कुछ नहीं करना है, सीधे यहाँ से फिर बैक आ जाना है। तो देखिए बैक आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज में आ जाना है। आने के बाद जिस भी बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कर रहे थे उस ऑप्शन को यहाँ पे हम खोलेंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मुन्नी कुमारी, तो इस पर हमको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे वेरीफाई वाला ऑप्शन आपको मिलेगा, तो वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख पाएंगे कि पहले यहाँ पे बच्चे का नाम दिखा रहा था, अब यहाँ पे वो ऑप्शन चेंज करने के बाद उस बच्चे के माता का नाम यहाँ पे दिखाने लगा है, क्योंकि हमने उस बच्चे के माता का Aadhaar details, date of birth और यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट किया है। तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम है सिर्फ एक ऑप्शन को चेंज करने के बाद यहाँ पे ये बच्चे का माता का नाम है या पिता का नाम है, जिसके भी आधार से आप वेरीफाई कर रहे हैं वो नाम यहाँ पे शो होने लगा है। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे verify आधार वाले पे क्लिक कर देना है। चलिए हम आपको क्लिक करके दिखा देते हैं। जैसे ही हमने क्लिक किया देख सकते हैं यहाँ पे आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली हो चुका है। यानी कि आप लोगों की जो समस्या है poshan tracker ऐप में आधार वेरिफिकेशन को लेकर, तो सिर्फ आपको मोर ऑप्शन में चले जाना है। मोर ऑप्शन में जाने के बाद सिर्फ आपको वहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है इंग्लिश में, और इंग्लिश सेलेक्ट करते ही आपकी ये समस्या ठीक हो जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने हमने इसको आधार वेरीफाई कर लिया है। आप लोग इसी प्रकार से जितने भी बच्चों का आधार वेरिफिकेशन है वो ईजिली अब आप लोग कर पाएंगे। तो उम्मीद है आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग आप लोगों के मन में कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।